नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो अब हम आगे पढ़ेंगे रक्त समूह के बारे में, आगे पढ़ेंगे रक्त समूह के बारे में। तो बात करें रक्त समूह की, तो एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था, एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था Karl Landsteiner, Karl Landsteiner. तो जो ये कार्ल लैंडस्टीनर थे, इन्होंने खोज की थी रक्त समूह की। किसकी खोज की थी? रक्त समूह की खोज की थी। और किस आधार पर की थी? जो आरबीसी होती है, जो आरबीसी होती है उस आरबीसी पर पाए जाने वाले जो प्रतिजन होते हैं, पाए जाने वाले जो प्रतिजन होते हैं, पाए जाने वाले जो प्रतिजन होते हैं ए व बी, ए व बी, इनकी उपस्थिति, इनकी उपस्थिति व अनुपस्थिति के आधार पर बांटा था। रक्त को कितने समूहों में, blood group, blood group कितने भागों में? चार भागों में। कितने भागों में? चार भागों में। चार भाग कौन कौन से हैं? पहला भाग है ए, दूसरा भाग है बी, तीसरा भाग है ए बी और चौथा भाग है ओ। चार भागों में बांटा था रक्त को। एबीओ समूहीकरण इसे कहा जाता है। ये जो चारों समूहों में इसने बांटा था और इस चारों समूहों को जो बांटने की प्रक्रिया है वो क्या कहा जाता है? एबीओ समूहीकरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एबीओ समूहीकरण कहा जाता है। जो इसने रक्त को चार भागों में बांटा था इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है एबीओ रक्त समूह समूहीकरण। और इसे चार भागों में ए बी, ए बी और ओ, ए बी, ए बी और ओ, चार भागों में। अब देखो, अब जो ए रक्त वर्ग है उसमें कौन सा प्रतिजन पाया जाता है, बी रक्त वर्ग है उसमें कौन सा प्रतिजन पाया जाता है, और जो ए बी है उसमें कौन सा प्रतिजन पाया जाता है, और ओ है उसमें कौन सा प्रतिजन पाया जाता है, इसके बारे में हम बात करते हैं या चर्चा करते हैं। तो देखो, जो ए है उसमें रक्त सम-, ए रक्त समूह में जो प्रतिजन पाया जाता है वो पाया जाता है ए। ए रक्त समूह में प्रतिजन पाया जाता है ए, और एक पाया जाता है प्रतिरक्षी जिसे बोला जाता है एंटीबॉडी। क्या कहा जाता है? एंटीबॉडी कहा जाता है।
एंटीबॉडी कहा जाता है। तो इसका जो रक्त प्रतिजन है, इस प्रतिजन का जो रक्त समूह है ए है, उस ए में कौन सा प्रतिजन पाया जाता है? ए में ए प्रतिजन पाया जाता है। हम बात करते हैं प्रतिजन की, प्रतिरक्षी की, तो प्रतिरक्षी पाया जाता है एंटी बी। क्या पाया जाता है? Anti B. तो ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि जो ए रक्त समूह है उसमें कौन सा प्रतिरक्षी पाया जाता है, तो कौन सा पाया जाता है? एंटी बी पाया जाता है और प्रतिजन पाया जाता है ए। अब देखो, अब बात करते हैं बी रक्त समूह की, तो बी रक्त समूह में जो प्रतिजन पाया जाता है, जो प्रतिजन पाया जाता है वो पाया जाता है बी। क्या पाया जाता है? बी। और जो प्रतिरक्षी पाया जाता है, एंटीबॉडी पाई जाती है, वो पाई जाती है एंटी ए। क्या पाई जाती है? Anti A. अब देखो, अब बी की बात करें तो इसमें प्रतिजन पाया जाता है ए और बी, ए व बी दोनों, ए व बी दोनों बोथ, दोनों पाए जाते हैं किसमें? जो ए बी रक्त समूह होता है उसके अंदर। अब देखो, इसमें प्रतिजन ए और बी दोनों पाए जाते हैं, लेकिन प्रतिरक्षी किसी भी प्रकार का नहीं पाया जाता है। प्रतिरक्षी किसी भी प्रकार का नहीं पाया जाता है, नो एनी वन एंटीबॉडी है ना, एबी blood group है ना। अब दोस्तों बात करें ओ की, तो ओ में प्रतिजन कोई सा नहीं पाया जाता है और ओ में एंटीबॉडी पाए जाते हैं ए व बी दोनों, ए व बी दोनों। अब देखो, अब इनके अलावा क्या होता है कि कौन सा रक्त समूह किसे दे सकता है, कौन सा रक्त समूह किसे ले सकता है, उसकी हम बात करते हैं। तो अब ए की बात करें, ये किससे ले सकता है और किसे दे सकता है, किसे ले सकता है और किससे दे सकता है, उसकी हम बात करते हैं। तो जो ए है वो ले किससे सकता है? देखो, कोई भी है वो अपने से ले सकता है, कोई भी है वो अपनों से ले सकता है, तो ए से ले सकता है और एक ले सकता है ओ से, एक दो से ले सकता है, ए दो से ले सकता है, एक तो ए से ले सकता है यानी स्वयं के रक्त समूह से ले सकता है और एक ओ से ले सकता है। और दे किसको सकता है? एक तो स्वयं को दे सकता है और एक ए बी को दे सकता है। किसको दे सकता है? एक तो स्वयं को दे सकता है और एक किसको दे सकता है? ए बी को दे सकता है। स्वयं ए और ए बी दोनों को दे सकता है, बी को नहीं दे सकता है। ले किससे सकता है? ए और ओ से ले सकता है। अब देखो, अब बी की बात करें, ले किससे सकता है? स्वयं से ले सकता है, स्वयं से ले सकता है, ओ से ले सकता है, स्वयं से ले सकता है, ओ से ले सकता है। और दे किसको सकता है? स्वयं को दे सकता है, ए बी को दे सकता है।
ए बी को दे सकता है, स्वयं को भी दे सकता है। ले सकता किससे है? लेता खुद से है, यानी बी से लेगा और ओ से ले सकता है। ओ सभी को दे सकता है। अब ले किससे सकता है? ए बी, ए बी सभी से ले सकता है। क्यों? देखो ये जो ए है वो ए बी को दे रहा है, बी है वो ए बी को दे रहा है, ए ए बी को दे रहा है, बी ए बी को दे रहा है, है ना। तो अब ओ ए और बी दोनों को दे सकता है, तो ए बी को भी दे सकता है। तो ए बी किससे ले सकता है? स्वयं से ले सकता है, ए से ले सकता है, बी से ले सकता है, ओ से ले सकता है, चारों से ले सकता है। अब देखो, अब जिसकी प्रवृत्ति सारों सभी से लेने की होती है वो किसी को नहीं दे सकता है। वो क्या करता है? सिर्फ और सिर्फ अपनों को देता है, बी को देता है। अब देखो, अब एक चीज जिस प्रकार विपरीत होता है कि कोई, कोई सभी को दे सक, सभी को देता है, लेकिन किसी सभी, सभी को देता है तो वो किसी से नहीं लेगा, किसी से भी नहीं लेगा। तो ये जो ओ है वो सभी को देता है तो किसी से नहीं लेगा, सिर्फ और सिर्फ किससे ले सकता है? ओ से ले सकता है, खुद से ले सकता है। और अब बात करें किसकी, अब बात करें दे किसको सकता है, तो दे सभी को सकता है, तो सभी को देता है, तो इसीलिए ओ को क्या कहा जाता है? सर्वदाता कहा जाता है, सर्वदाता कहा जाता है। और ये ए बी सभी से लेता है, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? सर्वग्राही कहा जाता है। तो अब क्वेश्चन बनते हैं कि सर्वग्राही रक्त समूह है, तो सर्वग्राही रक्त समूह है ए बी और सर्वदाता है ओ, सर्वदाता है ओ और सर्वग्राही है ए, सर्वदाता ओ और सर्वग्राही ए बी। तो ये था हमारा रक्त समूह। जो रक्त समूह किसने दिया था? एबीओ रक्त समूह के रूप में दिया था, एबीओ रक्त, एबीओ समूहीकरण में दिया था। किसने दिया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने दिया था। और इसने किसके आधार पर, जो आरबीसी होती है, आरबीसी के बारे में हमने पढ़ा था, उस आरबीसी पर जो पाई जाने वाली प्रतिजन है ए और बी, उसकी उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर क्या हुआ था, दिया था। किसके आधार पर? ए बी, ए व बी की उपस्थिति व अनुपस्थिति के आधार पर दिया था। चार रक्त समूह में बांटा था, A, A B, A B, A B O. प्रतिजन ए में ए, बी में बी, ए, ए बी में ए व बी दोनों, ओ में कोई नहीं। और प्रतिरक्षी की बात करें, ए में anti A, anti B, B में एंटी ए और ए बी में कोई नहीं, और ओ में ए व बी दोनों। अब देखो, अब बात करें ले सकता है, दे सकता है, तो ए, ए से ले सकता है, ओ से ले सकता है। दे किसको सकता है? बी ए को दे सकता है, बी ए बी को दे सकता है, बी बी से ले सकता है, ओ से ले सकता है। दे किसे सकता है? बी को, ए बी को। और जो ए बी है वो सभी से लेता है, ए बी से, ए से, बी से, ओ से। और दे किसे सकता है? सिर्फ और सिर्फ ए बी से। और अब देखो, अब बात करें ओ की, तो ओ किसी को नहीं देता, किसी से नहीं लेता, लेता है, सिर्फ और सिर्फ किससे लेता है, ओ से लेता है और दे किसे देता है, सभी को। इसीलिए इसे सर्वदाता और लेने वाले को सर्वग्राही, सर्वदाता ओ सर्वग्राही ए। अब देखो, अब बात करते हैं ए बी और रक्त समूह के अलावा एक और है जिसका नाम है आर एस तंत्र। क्या है? आर एस तंत्र। आर एस तंत्र की बात करें तो इसे कहा जाता है आर एच कारक, और इसकी खोज की थी दो वैज्ञानिक थे, एक तो वही थे कार्ल लैंडस्टीनर, कार्ल स्टीनर थे, और एक था जिसका नाम था वीनर। दो वैज्ञानिक थे जिनका नाम था, एक का नाम था कार्ल लैंडस्टीनर और एक का नाम था वीनर। दो वैज्ञानिक, एक का नाम कार्ल लैंडस्टीनर और एक का नाम वीनर, है ना। तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने खोज की थी, किसकी की थी, आर एस तंत्र या आर एच कारक की खोज की थी। किसके अंदर की थी वो देखो, इन्होंने खोज की थी, एक बंदर था जिसका नाम था मैकाके रिसस बंदर। उस बंदर का क्या नाम था, मैकाके रिसस नामक बंदर था। इस मैकाके रिसस नामक बंदर में क्या की थी इन्होंने, खोज की थी। किसकी खोज की थी, आर एस तंत्र की खोज की थी। अब देखो, अब आर एच कारक क्या है, सबसे पहले बात करें आर एच कारक क्या है, तो आर एच कारक की हम बात करें, जैसे हमने पढ़ा था कि आरबीसी की जो सतह होती है उस सतह पर दो प्रतिजन पाए जाते हैं, एक तो ए और दूसरा बी। तो उसी प्रकार आर एच जो कारक है वो आरबीसी की सतह पर पाए जाने वाला ए और बी के अलावा जो पाए जाने वाला जो कारक है वो क्या है, आर एच कारक है। क्या है आर एच कारक, क्या है, आरबीसी की सतह पर, आरबीसी की, आरबीसी की सतह पर ए व बी के अलावा, ए व बी के अलावा पाई जाने वाली, पाई जाने वाली प्रोटीन है। क्या है दोस्तों, आरबीसी की जो सतह होती है, जो सरफेस होता है, उस सरफेस पर पाई जाने वाली जो ए और बी के अलावा जो पाई जाने वाली प्रोटीन है वही क्या है, आर एच कारक है। वही क्या है, आर एच कारक है। अब देखो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आर एच ऋणात्मक और एक होता है आर एच धनात्मक। एक होता है आर एच ऋणात्मक और एक होता है आर एच धनात्मक। आर एच ऋणात्मक की बात करें, आरबीसी पर यदि आर एच कारक अनुपस्थित है तो क्या है, आर एच ऋणात्मक है, और आरबीसी पर आर एच कारक उपस्थित है तो क्या होगा, आर एच धनात्मक होगा। आर एच धनात्मक कब होगा, जब आरबीसी पर क्या होता है, आर एच कारक उपस्थित होता है। और ऋणात्मक कब होगा, जब आर एच कारक किस पर अनुपस्थित होगा, किस पर, आर एच कारक जो आरबीसी है उस आरबीसी पर आर एच कारक अनुपस्थित होगा तब आर एच ऋणात्मक होगा, और जब आरबीसी पर आर एच कारक क्या होगा, उपस्थित होगा, तब आर एच धनात्मक होगा। अब देखो, अब एक बात और कर लेते हैं थोड़ी सी कि एक रोग होता है जिसका नाम होता है इरिथ्रो ब्लास्टो फीटेलिस, इरिथ्रोब्लास्टोफीटेलिस, इरिथ्रोब्लास्टोफीटेलिस, इरिथ्रोब्लास्टोफीटेलिस। ये दोस्तों क्या है, ये एक रोग है और किसके कारण होता है इसकी बात करते हैं। देखो व्याख्या करता हूं पहले मैं आपके सामने कि एक पुरुष है जो आर एच पॉजिटिव वाला है और एक महिला है जिस जो आर एच नेगेटिव वाली है। आर एच पॉजिटिव क्या है, पुरुष है, और आर एच नेगेटिव क्या है, महिला है। इनकी यदि शादी करवाते हैं, इनकी यदि शादी करवाई जाती है और इनका जो प्रथम शिशु होता है, जो पहला शिशु होता है वो आर एच पॉजिटिव होता है, वो आर एच पॉजिटिव होता है, तो ये जो प्रसव के समय, प्रसव के समय जो ये आर एच पॉजिटिव वाला जो रक्त है वो उसके माता के खून में क्षय मिश्रण होता है, माता के खून में क्षय मिश्रण होता है, जिसके कारण ये जो आर एच नेगेटिव रक्त होता है, आर एच नेगेटिव रक्त होता है, वो क्या करता है, एंटीबॉडी बनाता है। वो क्या करता है, एंटीबॉडी बनाता है और एंटीबॉडी बना लेता है किसके प्रति, आर एच पॉजिटिव के प्रति। अब जो प्रथम शिशु है उस प्रथम शिशु का तो प्रसव क्या होगा, सामान्य होगा, लेकिन जो द्वितीय शिशु होगा उस द्वितीय शिशु के जन्म के 24 घंटे के भीतर उसकी क्या हो जाएगी, मृत्यु हो जाएगी। यदि उसके टीका लगा दिया जाए तो उसको बचाया जा सकता है, नहीं तो क्या हो जाएगी, उस बच्चे की, दूसरे बच्चे की क्या हो जाएगी, मृत्यु हो जाएगी। प्रथम संतान तो क्या होगी, स्वस्थ होगी। अब देखो उसकी मृत्यु क्यों होती है, क्योंकि जब वो गर्भ में होता है उस, उसका रक्त वर्ग किस प्रकार का है, आर एच पॉजिटिव है, और उस माता के रक्त, उस माता का जो रक्त है उसके रक्त में उस आर एच पॉजिटिव के खिलाफ क्या बना रखी है, प्रतिरक्षी बना रखी है, एंटीबॉडी बना रखी है। तो वो जब इसमें मिलेगा, आर एच नेगेटिव वाला रक्त आर एच पॉजिटिव के साथ मिलेगा तो क्या हो जाएगा, इस आर एच ने, आर एच पॉजिटिव वाले रक्त को वो एंटीबॉडी क्या कर देगी, नष्ट कर देगी। तो इसे क्या कहा जाता है, इरिथ्रोब्लास्टोफिटेलिस या गर्भ कोरक्ता, गर्भ रक्ताणु कोरक्ता, गर्भ रक्ताणु कोरक्ता कहा जाता है। तो ये था दोस्तों एबीओ समूहीकरण यानी रक्त समूह और आर एच तंत्र के बारे में। यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।